नमस्ते, मैं डॉक्टर सुनिल खराटे, पिछले 10 सालों से केड़कर हॉस्पिटल रामदा स्पेट महाराष्टर यहां पे सेवा दे रहा हूं हमारे यहां पे अलग-अलग टाइपस के, अलग-अलग बिमारिया लेके लोग आते हैं बहुत दुर-दुर से लोग आते हैं, आसाम, उत्तरप्रदेश, बिहार, मद्यप्रदेश, यहां से लोग आ रहे हैं उनके अलग-अलग-अलग बिमारिया रहती है, तो उसी टाइप का पेशंट आपने यहां पे आया है, मैं उनकी मुलाकत आपके साथ में करा देता हूं, आप कहां से आया हूं? नंदुरबार महाराष्टा, नंदुरबार महाराष्टा से आया है, इनके पेशंट आप ने, पुरा आदिवाशी बाद है, अच्छा, आदिवाशी एरिया से आया है, ऐसा उनका बोलना है, बोलो यह क्या क्या तकलिप थी पेशंट को? मैं मेरे पिता जी को लेका आया था, उनकी तकलिप बहुत ज़्यादा थी, उनको रात के समय नीन ने आती थी, एसे उदास लगता था, रात बरो बेठे रहते थे, कभी-कभी उनका चीड़-चीड़ापन बढ़ जाता था, यही बहुत सारी उनके समस्या थी, पूरी समस् मैं ने आ रहा था, उनकी तकलिप केसे दूर करें, फिर हम हमें पता लगा, क्यलकर हॉस्पिटल अकुला में हैं, वहाँ पे ऐसे सब डिसीज के लिए ट्रीप्मेंट होती है, हम यहाँ पे आये, और हमने ट्रीप्मेंट की, तो अभी उनकी तबियत में बहुत ज़्यादा इंप्रोव्मेंट हो गई है, अभी वह अच्छे लगने लगे हमें, अभी उनकी तबियत अच्छे हो गई है, देखिए अभी दो साल से पेशन परिशान था, दो साल हो गए, दो साल से यह लोग सह रहे हैं, कि अकले बैठे वे हैं, गुमसुम बैठे वे हैं, उदाश ही ह इसलिए और यहां पर आने के बाद में आट दिन हो गई लेकिन खुश है एकदम देखिए अभी पेशन के साथ में आपने बात करते हैं बोलिए आपको क्या तकलिफ है अच्छा ओके और मैं इसा उदास बैठे रहता था और ये पेट का घेर बढ़ जाने से मुझे बैठने उठने में त्रास बता है तो अभी कैसा लग रहा है आपको अभी ठीक लग रहा है अभी एकदम ठीक लग रहा है देखिए अभी साथ दिन हो गए इनको लेकिन साथ दिन में इनको 90% तक एकदम आराम है और पेशन एकदम अच्छा है तो देखिए आपके अलोस पडोस में आजो आजो में अगर कोई patient ऐसा है, depression का patient है उसको उधासी है, काम में दिलने लगता है, suicide के thoughts आ रहे है, मरने की इच्छा हो रही है काम में दिलने लगता, पढ़य में दिलने लगता, कुछ बाहर जाने को दिलने करता, ऐसा अगर patient है तो आपके patient को आपके आजू-आजू के जो पड़ोस में अगर कोई है तो उसको डिप्रेशन का वो शिकार है उसको हमारे यहां पे लेके आईए और उसका आपने इलाज कराएंगे ताकि उनके जिवन में खुश्या लियाए नमस्कार झाल झाल